नमस्कार, स्वागत है आपका study for life YouTube channel में। NEWSPAPER-EDITORIAL Discussion में हम अर्थव्यवस्था से रिलेटेड आर्टिकल डिस्कस कर रहे हैं। आज हम तीन आर्टिकल डिस्कस करेंगे। एक तो है महामारी से स्टॉक मार्केट कैसे बचा रहा और आगे क्या होगा। दूसरा आर्टिकल है, तीनों आर्टिकल अर्थव्यवस्था से ही रिलेटेड है। दूसरा आर्टिकल है आंदोलन से आगे समाधान की ओर बढ़े देश के किसान। ये किसानों पर है, कृषि विशेष है, लेकिन ये भी कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था से ही जुड़ता है। और तीसरा आर्टिकल है अभी अतिरिक्त मुद्रा आर्थिक ही नहीं नैतिक जरूरत भी है। जो आर्थिक मुद्रा छापने की बात हो रही है, जो मतलब मुद्रा छापने की, रुपए की छापने की बात चल रही है, उस पर यह आर्टिकल केंद्रित है कि कोरोना के आने से क्या-क्या स्थिति बन रही है। तो आइए तीनों आर्टिकल हम एक-एक करके डिस्कस करते हैं। महामारी से स्टॉक मार्केट कैसे बचा रहा और आगे क्या होगा। मदन सबनवीस का ये आर्टिकल है, ये चीफ इकोनॉमिस्ट हैं केयर रेटिंग्स के। जहाँ अर्थव्यवस्था की स्थिति पर अब तक सामने आए आर्थिक आंकड़ों पर काफी भ्रम है, वहीं एक हिस्सा जो महामारी और लॉकडाउन के असर से बचा हुआ है वह है स्कॉट स्टॉक मार्केट। पहले देखते हैं कि सेंसेक्स किस गति से चला। जनवरी 2020 में यह चालीस हजार सात सौ तेईस पर था और लॉकडाउन की घोषणा पर मार्च 2020 में उनतीस हजार छह सौ अड़तालीस पर आ गया। जून में अनलॉक पर चौंतीस हजार नौ सौ सोलह का आंकड़ा छुआ। जुलाई के बाद से लगातार बढ़ते हुए सितंबर में तीस अड़तीस हजार अड़सठ के पार चला गया, जब संक्रमण उच्च स्तर पर था। मार्च 2021 तक उनचास हजार पाँच सौ नौ पर था। दूसरी लहर के बावजूद यह मई तक इक्यावन हजार नौ सौ सैंतीस पर पहुँच गया। जून में बावन हजार के पार चला गया। कोई इसे कैसे समझा सकता है? पहले आधारभूत बातें देखें तो स्टॉक मार्केट भविष्य की कमाई दिखाता है, वर्तमान की नहीं। वास्तव में अगर आज कमाई कम है और संभावना उच्च है तो यह समझ में आने पर कि सबसे खराब समय खत्म हो गया, बाजार ऊपर बढ़ना शुरू कर देगा। भारतीय बाजार के मामले में कॉरपोरेट प्रदर्शन के संदर्भ में बुरा समय निकल गया। सवाल यह है कि कैसे समझें कि पहले लॉकडाउन की घोषणा से पहले सेंसेक्स तीस हजार के नीचे था, लेकिन जब से सत्तर प्रतिशत बढ़ गया है। दिलचस्प है कि सेंसेक्स मार्च 2020 से सत्तर प्रतिशत बढ़ गया, जबकि बीएसई सौ व बीएसई पाँच सौ मार्च 2020 की तुलना में दुगनी हो गई। हर तरफ पागलपन है, यह केवल तीस बड़ी कंपनियों तक सीमित नहीं है। दूसरा कारण फंड का फ्लो भी हो सकता है। यहाँ विदेश पोर्टफोलियो निवेश और म्यूचुअल फंड की भूमिका है। पश्चिमी अर्थव्यवस्थाओं में नकदी प्रवाह बना हुआ है, जिसके कारण धन उभरते बाजारों में चला गया और भारत को इससे लाभ हुआ। यह निवेश शायद सिर्फ़ त्वरित रिटर्न से के लिए हुआ। म्यूचुअल फंड की इक्विटी फंडों में रुचि देखी और खरीदार बन गए। क्या लोगों के पास कम रिटर्न के कारण बैंक डिपॉजिट के कम विकल्प बचे हैं? निवेश का प्रलोभन इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि जब बाज़ार बढ़ता है तो खुदरा ग्राहक इसकी सवारी करना चाहते हैं, जिससे सीधे इक्विटी में साथ ही फंड के ज़रिए अधिक निवेश होता है, इसलिए इससे में बढ़त मिली। तीसरा कारण बाहरी प्रभाव है, जहाँ वैश्विक इंडेक्स के संकेत लिए जा रहे हैं, जहाँ आज अमेरिका को ग्रोथ के लिए सर्वश्रेष्ठ बाज़ार माना जा रहा है। अमेरिका स्टॉक मार्केट बढ़ने पर उसकी प्रेरणा से अन्य बाजारों के बढ़ने की प्रवृत्ति रहती है। चौथा, टीकाकरण संबंधी अंदरूनी कारण है, जबकि टीके की खबर आई तो बाज़ार में उत्साह दिखने लगा। आज भी यह भाव है कि बाज़ार पर संक्रमण, संक्रमणों की तुलना में टीके की प्रगति का ज़्यादा असर है। अब संक्रमित घट रहे हैं और टीका लगवा चुकी आबादी की संख्या बढ़ रही है, जिससे सेंसेक्स को एक और बूस्ट मिला है। पांचवा, आरबीआई व सरकार द्वारा अपनाए गए रवैये की भूमिका रही है। आरबीआई के उदार रवैये से बाज़ार को मदद मिली है, क्योंकि महँगाई बढ़ने पर चिंता थी, जिससे आदर्शता आरबीआई की स्थिति प्रभावित होती। क्योंकि मौद्रिक नीति सीमित समिति को महँगाई को लक्ष्य करना था। सरकार सुधारों पर सकारात्मक रही, लेकिन प्रोत्साहन बहुत ज़ोर नहीं है। सुधारों से बाज़ार आशावाद आया है, इसी गति से न सही लेकिन बढ़त निश्चित दिख रही है। लेकिन यह गति किससे प्रभावित हो सकती है? क्वांटिटेटिव ईजिंग, केंद्रीय बैंक द्वारा मुद्रा आपूर्ति में नई मुद्रा की शुरुआत की वापसी से बाज़ार अस्थिर हो सकता है। हालाँकि इस यह इस साल नहीं होगा। वैश्विक वृद्धि भी सकारात्मक रहेगी। तीसरी लहर आती भी है तो देश के लिए ज़्यादा तैयार दिख रहा है। कुल मिलाकर बाज़ार ऊपर की ओर जाएगा, हालाँकि गति अनिश्चित है। अर्थव्यवस्था पहले से ही नीचे है और बुरी नहीं हो सकती और यह बाज़ार के लिए अच्छी बात है। अगला आर्टिकल है, आंदोलन से आगे समाधान की ओर बढ़े किसान। केंद्र के तीन कृषि कानूनों का अध्यादेश जारी कर, करते हुए पूरा एक साल हो गया।
साल भर से किसानों का विरोध जारी है। किसानों का स्वयं अनुशासित आंदोलन एक अदृश्य जीत है, पर अन्नदाता को सकारात्मक समाधान की दरकार है, इसलिए जिसके लिए वह खेत खलिहान घर बार छोड़कर सड़कों पर है। कृषि कानून के विरोध में आंदोलनरत 500 से अधिक किसानों की शहादत व्यर्थ न जाए, इसके लिए अब किसान नेताओं को भी आंदोलन से आगे बढ़कर एक सकारात्मक समाधान की ओर बढ़ना चाहिए, जो क्रांतिकारी बदलाव ला सकें और कृषि की दिशा दशा बदले। देश के 80 फीसदी किसान आज भी दयनीय हालत में हैं। हरित क्रांति के पाँच दशक बाद भी सोलह सौ पचहत्तर रुपये से कम मासिक आमदनी वाले देश के सत्रह राज्यों के छोटे किसान के आर्थिक हालात सुधरेंगे। समस्या फसलों पर उनके हक का दाम न मिलने की है। हालाँकि केंद्र सरकार हर साल तेईस फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य का ऐलान करती है और एमएसपी को कानूनी मान्यता न होने से इन मूल्यों पर खरीद की गारंटी नहीं है। फसल बम्पर होने पर किसान को मिले दाम से खेत से मंडी के बीच ढुलाई भाड़े का खर्च भी पूरा नहीं होता। ओईसीडी आईसीआरआईईआर की रिपोर्ट के मुताबिक किसानों को उनके हक का दाम न मिलने से 2000 2001 से 2016-17 के बीच 45 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। देश में 16 से अधिक फसलें हैं, पर केंद्र की एमएसपी सूची में तेईस फसलों में से सिर्फ तीन फसलों, सिर्फ तीन चार राज्यों की दो तीन फसलों को छोड़ देना, बाकी तमाम राज्यों में एमएसपी पर खरीद, सरकारी खरीद सुनिश्चित नहीं है। देश के मात्र छः प्रतिशत किसानों को ही तीन चार फसलों पर एमएसपी मिलता है, जिनमें से पचासी प्रतिशत पंजाब हरियाणा के किसान हैं, जिनसे सरकारी एजेंसियां गेहूँ व धान एमएसपी पर खरीदती हैं। इन दो राज्यों से गेहूँ व धान एमएसपी पर सरकार, सरकारी खरीद के मॉडल को कानूनी मान्यता से देश भर में तमाम फसलों की खरीदारी, सरकारी खरीद जब तक तय नहीं होगी तब तक खेती संकट से नहीं उबर सकती। सुप्रीम कोर्ट के स्थगनादेश के तहत विचाराधीन तीन विचाराधीन तीन कृषि कानूनों में पहले कानून farmers produce trade and farmers bill 2020 को लेकर दावा किया जा रहा है कि यह एमएसपी मंडियों के बाहर किसानों को खुले बाजार में बेहतर दाम पर फसल बेचने का रास्ता खोलेगा, जबकि किसान आशंकित हैं कि इस इस कृषि कानून से केंद्र सरकार की जुगत फसलों के एमएसपी पर खरीद से बचने की है।
कृषि के उत्थान के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2017 में कहा था कि केंद्र द्वारा ऐसे कदम उठाए जा रहे हैं जिससे 2022 तक किसानों की आय दुगनी हो जाएगी। यह सही मौका है कि किसान केंद्र के साथ होने वाले अगले दौर की वार्ता में सरकार से यह जाने कि खेती की, खेती में आय दुगनी करने के लिए अभी तक क्या कदम उठाए हैं। किसान भी सरकार को सुझाए कि ऐसे कौन से उपाय किए जाएँ जिससे खेती घाटे का सौदा न रहे। सरकार और किसानों को अब मिलकर बैठकर ऐसे उपाय लागू करने हैं जिससे खेती में आय बढ़ने का पक्का समाधान हो। आंदोलन के बदले केंद्र सरकार तीन कृषि कानूनों में संशोधन करने को तैयार है, तो इन कानूनों को रद्द करने की रट से हटकर किसान एमएसपी कानूनी मान्यता, इस पर फसल की खरीद की लिखित गारंटी के सकारात्मक विकल्प पर विचार करे। यही खेती किसानी की जीवन रेखा है। एक और आर्टिकल है, अभी अतिरिक्त मुद्रा आर्थिक ही नहीं नैतिक जरूरत भी है। प्रोफेसर गौरव बल्लभ का आर्टिकल है। कोरोना महामारी से प्रभावित होते हुए हमें चौदह माह बीत गए। यह स्पष्ट है कि हम वायरस के फैलने की गति का अंदाज़ा नहीं लगा सकते और यह स्वस्थ आपदा गंभीर आर्थिक आपदा भी बन गई है। दूसरी लहर कमज़ोर पड़ चुकी है तो सरकार का ध्यान दो क्षेत्रों पर होना चाहिए। पहला, तीसरी लहर रोकने की तैयारी कैसे करें और दूसरा, आर्थिक रूप से प्रभावित लोगों की मदद कैसे करें। उपभोग पर चलने वाली हमारी जैसी अर्थव्यवस्था जहां प्राइवेट डोमेस्टिक कंजप्शन की जीडीपी में 60 प्रतिशत हिस्सेदारी है, वहां महामारी के दौरान मांग कम रहना चिंताजनक है। कम मांग से मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ 60 प्रतिशत से कम क्षमता पर काम करने पर मजबूर हो गईं। इससे बेरोजगारी बढ़ी है और नए रोजगार के सृजन में बाधा आई है। बिजनेस और आर्थिक गतिविधियों के संचालन की बंद शुरू स्टॉप स्टार्ट प्रकृति से नौकरियों को नुकसान हुआ। वेतनभोगी वर्ग की आय कम हुई है और लॉकडाउन में असंगठित असंगठित क्षेत्रों में आय तो शून्य तक हो गई है। प्यू रिसर्च के मुताबिक 2020 में भारत मध्यम आय वर्ग के तीन दशमलव दो करोड़ लोगों को निम्न आय वर्ग में और सात दशमलव पाँच करोड़ लोग गरीबी रेखा के नीचे चले गए। सिर्फ दूसरी लहर में ही अप्रैल 2021 में तिहत्तर दशमलव पाँच लाख और मई 2021 में एक दशमलव पाँच करोड़ नौकरियाँ गईं। जब ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में भारत 107 देशों में चौरानवे पायदान पर है तो सरकार की सहायता देने में भूमिका जरूरी हो जाती है।
जब सरकार इस समय सरकार को आर्थिक रूप से प्रभावितों की मदद दो तरीकों से करनी चाहिए। पहला, लोगों के हाथों में सीधा पैसा दें। मैं चौदह महीनों से इसकी वकालत कर रहा हूँ। कोरोना के असर से आर्थिक रूप से प्रभावित लोगों के भोजन में पोषण में कमी हुई है, उनकी बच्चे शिक्षा से वंचित हुए। नगद प्रत्यक्ष नगद हस्तांतरण उन्हें सम्मान से जीने में मदद करेगा। साथ ही अर्थव्यवस्था में नई मांग पैदा होगी। दूसरा, निकट अवधि में सरकार भारी पूंजी व्यय पर जोर दे। इससे निजी क्षेत्र में अपनी क्षमता का पूरे इस्तेमाल कर पाएगा, वह निवेश बढ़ेगा। आरबीआई के मुताबिक केंद्र सरकार द्वारा किए गए पूंजी व्यय पर एक गुणक प्रभाव है, जो अनुमानतः दो दशमलव चार पाँच है। अर्थात सरकार एक हज़ार करोड़ रुपए का पूंजी व्यय करती है तो जीडीपी चौबीस सौ पचास करोड़ रुपए तक बढ़ जाती है। इस स्थिति में सरकार के पास राजस्व सृजन का क्या विकल्प है? ऋण का ऋण एक विकल्प है, लेकिन वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए भारत का ऋण जीडीपी अनुपात का 90 प्रतिशत तक पहुँच गया है। आर्थिक गतिविधियों के स्टॉप स्टार्ट मॉडल के कारण सरकार का राजस्व घटा है और वित्तीय घाटा बढ़ा है। ऐसे में एक विकल्प है कि सरकार अतिरिक्त मुद्रा छापकर मांग पुनर्जीवित करने पर विचार करे। मांग सबसे निचले स्तर पर होने के कारण अतिरिक्त मुद्रा छापने से मुद्रास्फीति संबंधी जोखिम नहीं होगा। सबसे पहले पंद्रह करोड़ सबसे गरीब लोगों को प्रत्यक्ष नकद हस्तांतरण से मदद करें। सरकार की माने तो अगले छह महीने में पूर्ण टीकाकरण हो जाएगा। ऐसे में सरकार को छह महीनों तक इन पंद्रह करोड़ लोगों में एक हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति प्रति माह नकद हस्तांतरण करना चाहिए, जिसका खर्च नब्बे हज़ार करोड़ होगा। सरकार ने 2021-22 के लिए पूंजी व्यय बजट बढ़ाया था, लेकिन इसे जमीनी स्तर पर लागू करना जरूरी है। इसके लिए यदि सरकार अतिरिक्त रुपए साठ हज़ार करोड़ अगले छह महीनों में पूंजी व्यय के रूप में खर्च करे तो इन दो प्राथमिकताओं पर कुल व्यय एक दशमलव पाँच जीरो करोड़ होगा। पूंजी व्यय में अतिरिक्त साठ हज़ार करोड़ रुपए का खर्च होने पर जीडीपी को करीब एक दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए की बढ़त मिलेगी। सरकार आपदा के समय अतिरिक्त मुद्रा छापकर देशवासियों की मदद में झिझके नहीं। अमेरिका ने 2020 में महामारी के हमले के तुरंत बाद ऐसा किया था। उसने थ्री ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर अतिरिक्त छापे, जो उसकी जीडीपी का करीब पंद्रह प्रतिशत है। हमारे लिए अतिरिक्त एक दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए छापना समझदारी भरा कदम होगा, न कि केवल आर्थिक रूप से बल्कि नैतिक रूप से भी। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आएंगे। धन्यवाद।